So, Hey Guys, Welcome Back To The Channel और आज हम फिर से आ चुके हैं एक और नई वीडियो के साथ जहांपर आज की स्टुडियो में हम लोग अन्बॉक्स करेंगे Redmi Note 90 5G स्मार्टफोन को अगर हम बात करें Redmi Note 90 5G स्मार्टफोन के बॉक्स की तो यहांपर आपको उपर की तरफ जो है Redmi Note 90 5G स्मार्टफोन देखने को मिलता है जहांपर बॉक्स के इन्डेंट की बात करें तो यहांपर आपको एक बॉक्स देखने को मिलता है फिर आपको फोन देखने को मिलता है जहांपर अगर हम फोर्स लुक की बात करें रियर की तो यहांपर आपको जो है सरकलर करट आउट में टिर्पर रियर कैमरा देखने को मिलते है स्मार्टफोन में जो की आती है मैट फिनिशिंग के साथ प्लास्टिक बैक में जहांपर गैस अगर हम बात करें फ्रंट व्यू की तो यहांपर आपको जो है कुछ ऐसा फ्रंट व्यू देखने को मिलता है स्मार्टफोन का बूट करके जो है फोन को रखते हम साइड में साथ में बात करते हैं बॉक्स के कंटेंट और बाकी चीज़ों की तब तक तो यहांपर गैस अगर हम बॉक्स की बात करें जो कि आपको सबसे उपर देखने को मिला था तो यहांपर इस बॉक्स में जो है उपर के आपको देखने को मिलता है और आपको जो है एक decent quality का TPU case देखने को मिलता है documentation की बात करें तो यहाँ पर आपको warranty card और कुछ user manual देखने को मिल जाती है बात करें तो अगर हम TPU case की तो यहाँ पर आपको इसमे side mounted fingerprint scanner देखने को मिलता है circular card out देखने को मिलता है इस TPU case में और quality की बात करें तो गाइस बहुत ही decent quality का TPU case है मतलब कि आपको जो है regular use में तो कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है बात करें गाइस इसके adapter की तो inbox आपको जो है एक ultra watt का fast charging adapter प्रवाइड किया जाता है जो कि आपके phone को almost 30 minute में जो है 33% charge कर देता है जो कि गाइस redmi मतलब company द्वारा जो है बताया गया है वहीं बात कर अगर हम इसकी type C cable की तो गाइस यहाँ पर आपको जो है USB type C cable देखने को मिलती है जिसकी जो length है गाइस वह आपको देड़ मेटर देखने को मिल जाती है जिसको भी guys अगर हम रखते हैं अभी side में जहाँ पर बात करें अगर box content की तो यहाँ पर यह कुछ थे guys box content जहाँ पर अगर हम आते हैं phone पर तो यहाँ पर guys जो phone है वो itself ही guys बहुती सुन्दर देखने को मिलता है जहाँ पर गर हम बात करें इस phone के back view की तो यहाँ पर guys इसका जो main मुझे सबसे बेकार चीज़ लगी है वो लगी है guys इसकी bezels और इसके plastic back को लेकर जहाँ पर guys इसका जो plastic back है उससे जो है guys इसमें जो है premiumness वाली feel नहीं आती है smartphone में जहाँ पर बात करेंगरे इस phone के display की तो यहाँ पर guys आपको 6.53 inches की एक full HD plus resolution वाली IPS LCD display देखने को मिलती है जो कि आती है guys पंचुल के साथ जो कि guys आप देख सकते हैं आपको top left corner में देखने को मिल जाता है bezels की बात करें तो guys यहाँ पर आपको चिन थोड़ी कम देखने को मिलती है पर side में और उपर की तरफ जो bezels है वो guys आपको बहुत ही जादा देखने को मिलते हैं साथ में जो पंचुल का जो size है guys वो भी आपको थोड़ा बड़ा देखने को मिलता है वहीं पर अगर हम बात करें इसके selfie camera की तो यहाँ पर आपको 13 Megapixel का selfie camera प्रवाइड किया गया है जिसे कि आप guys फुल HD में जो है अट 30 FPS वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं साथ में बात करने guys अगर इस phone के features की तो इस phone में use किया गया है Miritech Dimensity 800 Uola 5G chipset जो कि guys आता है 5G connectivity के साथ और ये phone 5G support करता है जहाँ पर इस phone में आपको 5000 mAh की बड़ी battery प्रवाइड की जाती है साथ में 8.8 का fast charger जैसे कि मैंने आपको बताया है कि inbox प्रवाइड किया गया है जो कि आपके phone को just 30 minutes में 33% charge कर देता है बात करें guys अगर इस smartphone में पोच की तो यहाँ पर आपको tight support देखने को मिलता है dual जो है आप एक time पे SIM लगा सकते हैं और dedicated microSD card slot भी इस phone में आपको देखने को मिल जाता है साथ में गर हम बात करें इस phone में जो है आपको 3.5M audio jack भी देखने को मिलता है साथ में IR blaster भी देखने को मिल जाता है बात करें guys इस smartphone में आपको जो है front की तरफ जो selfie camera देखने को मिलता है तो guys वहाँ पर आपको जो है face unlock का feature भी देखने को मिल जाता है इस smartphone में जहाँ पर अगर इसकी fingerprint scanner की बात करें तो यहाँ पर आपको side mounter fingerprint scanner देखने को मिलता है जैसे कि आपको Redmi Note 9 4G सीरीज में देखने को मिला था इंडिया में बात करें गाइस इस फोन की तो यहाँ पर गाइस इस फोन में जो है कुछ भी ऐसा बड़ी खामी नहीं है साथी साथ अगर हम बात करें इस स्मार्ट फोन की तो यहाँ पर आपको जो है कौनिंग गोई लग लग राएस 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है सामने की तरफ जो कि आपके फोन को जो है जीचे गिरने से बचाने वाली है बात करें गाईस अगर हम इस फोन के रियर कैमरा की तो यहाँ पर आपको जो है प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है 48 मेगा पिक्सल का साथ में आपको 2 मेगा पिक्सल का एक डेप सेंसर और एक 2 मेगा पिक्सल का मैक्रो लेंस भी रियर में प्रोवाइड किया जाता है बहुत जल्द खराब हो सकती है तो इस वज़र से जो है आपको हमेशा इस फोन पर जो है कवर लगा कर रखना पड़ेगा अब बात करें गाइस अगर हम इस स्मार्टफोन की इंडियन लांच की तो ऐसा बताया जा रहे हैं कि यह जो फोन है फैबररी की मीनी के आसपास जो है इंडिया में लांच हो सकता है जहांपर मेरी सोसिस की बात करें तो वो गाइस ऐसा बताया थे कि आपको 15 फैबररी से पहले पहले इंडिया में ये फोन देखने को मिल सकता है जहांपर इसका जो नाम होने वाला है वो आपको रेडमी नोट 95 जी ही देखने को मिलेगा इंड सेट के साथ वहीं बात करें इसके 6GB 64GB वेरेंट की तो वहां पर उसका प्राइज जो है आपको Redmi Note 9 Pro के जैसा ही देखने को मिलेगा मतलब कि वह जो है आपको 15-16,000 रुपे में इंडिया में देखने को मिल सकता है आज की वीडियो में इतना ही मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए की वाचेंग एंड सायोनारा